नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है Realme 7i और अगर आपके पास Realme का कोई और भी डिवाइस है तो भी आप इसी तरह के मेथड से उसको फॉलो कर सकते हैं। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने मोबाइल में sim card और एसडी कार्ड कैसे इंसर्ट कर सकते हैं और नेटवर्क की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल नोटिफिकेशन आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि मेरे आने वाले अपडेट्स आपको मिलते रहें। तो आपको क्या करना है, सिम इजेक्टर टूल लेना है, आपको दिया गया होगा आपके फ़ोन के साथ, और इसके बाद यहाँ पे आपको इसमें लगा के ऐसे पुश करना है, ऐसे दबा देंगे हल्के हाथ से तो सिम ट्रे आपकी बाहर आ जाएगी। सिम ट्रे आपको आराम से खोलना है क्योंकि ये प्लास्टिक का होता है, टूटने का डर है। और यहाँ पे आपको सिम लगा देनी है। यहाँ पे आपको नैनो सिम कार्ड स्लॉट दे रखा है और ऐसे एसडी कार्ड लगा देंगे ऊपर की साइड ही। तो दोनों का फेस ऊपर की साइड है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, और यहाँ पे इसकी जो चिप है वो नीचे की साइड है। तो मैंने इसको लगा दिया है और इसको यहाँ पे धीरे से इंसर्ट कर देंगे। आपको हल्के हाथ से ऐसे ऐसे करके लगाना है, एकदम से नहीं दबाना है वरना ये टूट सकता है ट्रे। तो ये यहाँ पे लग चुका है और इसके बाद इसको आप यहाँ पे देख सकते हैं नेटवर्क आने वाला है। तो यहाँ पे एयरटेल का सर्विस आ गया है, तो यहाँ पे आपका नेटवर्क आ गया है। अगर आपका नेटवर्क नहीं आ रहा है तो इससे रिलेटेड मैंने कई सारी वीडियो बना रखी है, चैनल पे विजिट करके देख लीजिएगा। और sim card लगाने के बाद आपको क्या करना है, सेटिंग पे जाना है और इसके बाद यहाँ पे स्क्रॉल करना है और SIM card and mobile data पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपका सिम यहाँ पे शो कर जाएगा, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको वोल्ट कॉल को ऑन कर देना है फोर जी कॉल के लिए, और वाईफाई कॉलिंग को भी आपको ऑन कर देना है यहाँ पे। और यहाँ पे आप इस पे क्लिक करेंगे और four G and three G auto पे क्लिक रहने देंगे। तो इस टाइप से आप sim card इंसर्ट करके नेटवर्क की सेटिंग कर सकते हैं अपने मोबाइल में। तो आई होप गाइज ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा चैनल को। तो चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।